साध संगत जी, प्रेम से कहना Dhan nirankar ji. एक नई साखी के साथ स्वागत है आप सभी का आपके ही अपने चैनल पर। साध संगत जी, अगर भक्तों को भगवान पर विश्वास है तो भगवान स्वयं अपने भक्तों की मदद के लिए आते हैं। आज की साखी का विषय यही है, तो चलिए सुनते हैं आज की ये साखी। साध संगत जी, पुरानी बात है, एक गांव में दीनानाथ नाम का एक किसान रहता था। दीनानाथ की पत्नी का नाम मालती था। दीनानाथ के खेत बंजर पड़े थे। घर में खेती करने वाला उसके सिवा और कोई भी नहीं था। बूढ़ा होने के कारण दीनानाथ मजदूरी करता था। उसके पास एक रेहड़ी यानी कि हाथ का ठेला था। वो उसमें लोगों का छोटा मोटा सामान ढोता था। साध संगत जी, उससे जो भी दीनानाथ पैसे कमाता उसी से ही वो अपने परिवार का गुजारा करता था। दीनानाथ की पत्नी मालती धार्मिक प्रवृत्ति की महिला थी। मालती जब भी रोटी बनाती तो उसमें से दो रोटी भगवान शिव और माँ पार्वती के नाम की निकालती, दो रोटी माँ लक्ष्मी जी और भगवान विष्णु के नाम की निकालती और एक रोटी ब्रह्मा जी की नाम की निकालकर गौ माता को खिलाती थी। उसके बाद अपने पति दीनानाथ को खिलाती थी और खुद खाती। एक बार दीनानाथ ने देखा कि उसकी पत्नी देवताओं के नाम की रोटियां निकालकर गाय को खिलाती है। तब दीनानाथ अपनी पत्नी से कहने लगा, मैं बड़ी मुश्किल से मजदूरी करके घर के खर्चे का इंतज़ाम करता हूँ और तुम आधे आटे की रोटियां तो देवी देवताओं के नाम से निकालकर उनको भोग लगा देती हो। आधे आटे की रोटी से हम दोनों पेट भरते हैं और तेरा ये दान मुझे बहुत तकलीफ देता है। मैं ठहरा एक मजदूर, मैं इतनी कमाई कहाँ से लाऊं? तेरा ये दान पुण्य करने का व्यवहार मैं कब तक सहन करूं और तुम देवताओं के लिए क्यों रोटियां देती हो? साध संगत जी, पति की ये बात सुनकर मालती को बहुत दुख हुआ। वो दुखी मन से पति से कहने लगी कि जिन देवी देवताओं के आशीर्वाद और कृपा से हमें रोटियां मिलती हैं तो हम उन्हें भोग क्यों ना लगाएं। जिस दिन तुम्हें मजदूरी नहीं मिलेगी तब हमारे साथ ये देवी देवता भी भूखे रहेंगे। भूखा रहने पर वो भोजन की व्यवस्था भी करेंगे, जिससे कि हमें और देवताओं को भोजन मिलेगा और आपको मजदूरी भी मिलेगी और हमारे सारे काम भगवान बनाएंगे। इसलिए तुम अपना काम करो और मुझे मेरा काम करने दो, इसी में ही हम दोनों की भलाई है। दीनानाथ मालती से बोला, मालती, बात तो तुम सही कह रही हो, मैं अपनी गरीबी के कारण स्वार्थी होकर तुम्हें भगवान को भोग लगाने से भी मना कर रहा था। आगे से मैं तुम्हें कभी नहीं रोकूंगा। तुम मेरी कमाई से सामर्थ्य अनुसार भगवान का हिस्सा ज़रूर निकाल देना। उनकी इच्छा से हमारे सारे काम ज़रूर पूरे होंगे। अब मैं मजदूरी करने चलता हूँ। मालती बोली, ठीक है, लेकिन काम के साथ साथ भगवान शिव का ध्यान करते रहना। भगवान भोलेनाथ आपकी रक्षा करें। दीनानाथ ने पत्नी से कहा, अरे तुम चिंता मत करो, मैं भगवान शिव को याद करता रहूँगा। आज तुम्हारी बातें सुनकर भगवान के प्रति मेरा विश्वास और ज़्यादा बढ़ गया। ये कहकर दीनानाथ अपने काम पर चला गया। उस दिन दीनानाथ को पहले से ज़्यादा काम मिला और उसने पैसा भी ज़्यादा कमाया। दीनानाथ घर आकर पत्नी से कहता है, आज भगवान शिव की कृपा से मैंने बहुत पैसे कमाए हैं, ये सारे पैसे तुम रख लो। तब मालती ने कहा कि मैं तो ऐसा मानती हूँ कि भोलेनाथ, ब्रह्मा और विष्णु जी की कृपा से ही आपकी कमाई में वृद्धि हुई है। दीनानाथ बोला, तुम ठीक कह रही हो, हम एक काम करते हैं, इन पैसों में से जितनी हमारी ज़रूरत है उतने पैसे हम अपने पास रखकर बाकी के बचे हुए पैसों को मंदिर में दान कर देते हैं। तब मालती ने कहा, आपने तो मेरे मन की बात छीन ली, मैं भी यही चाहती हूँ, हम आधा पैसा दान में मंदिर के पुजारी को दे देते हैं। तब मालती और दीनानाथ बचे हुए पैसों को मंदिर में दान कर देते हैं। इसी तरह से प्रतिदिन दीनानाथ मजदूरी करने जाता रहा। दोनों पति पत्नी खुशी खुशी अपना जीवन व्यतीत करते रहे। एक दिन दीनानाथ अचानक बीमार हो गया। डॉक्टर ने दीनानाथ से कहा, तुम्हें बुखार के साथ साथ थकान और कमज़ोरी है, इसलिए तुम्हें कुछ दिन आराम करना होगा। डॉक्टर की बात सुनकर मालती कहने लगी, अगर इन्हें कुछ दिन आराम करना होगा तो हम रोटी कैसे खाएंगे? हम अपने भगवान को भोग कैसे लगाएंगे? हमारे घर का गुजारा कैसे होगा? मालती बहुत परेशान हो जाती है और भगवान से प्रार्थना करते हुए कहती है, हे भोलेनाथ, अब आप ही हमारी रक्षा करें। दूसरी तरफ अपने भक्त दीनानाथ और मालती को दुखी देखकर भगवान शिव, विष्णु जी और ब्रह्मा जी आपस में विचार विमर्श करते हैं। भगवान शिव कहते हैं, विष्णु जी और ब्रह्मा जी, हमारे भक्त रघुनाथ और मालती बहुत संकट में हैं, हमें उनकी रक्षा करनी चाहिए। तब भगवान विष्णु बोले, हे महादेव, आप आज्ञा दें कि हमें क्या करना है। तब महादेव बोले, मैं स्वयं किसान बनकर दीनानाथ के खेत में हल चलाऊंगा। विष्णुदेव, तुम इंद्र को आदेश देकर खेतों में बारिश करवा दो और ब्रह्मदेव, आप अन्नपूर्णा देवी से उसके खेतों में अन्न की व्यवस्था करवाएं। इससे दीनानाथ के खेतों में अच्छी फसल होगी। इस प्रकार से तीनों देवताओं ने अपनी लीलाओं से चमत्कार दिखाया। साध संगत जी, दीनानाथ के बंजर खेतों में फसल लहराने लगी। इधर दीनानाथ की तबीयत ज़्यादा खराब होने से मालती दुखी होकर भोलेनाथ से प्रार्थना करते करते अपने पति के चरणों में ही सो जाती है। तब भोलेनाथ मालती के सपने में आकर कहते हैं, अपनी आंखें खोलो और अपने खेतों में जाकर देखो, तुम्हारे खेत अन्न से भरे लहरा रहे हैं। तुम्हारे पति को अब मजदूरी नहीं करनी होगी और शीघ्र ही तुम्हें संतान का सुख भी प्राप्त होगा। इतना कहकर भगवान शिव अंतर्ध्यान हो गए। मालती ने तुरंत आंखें खोली तो देखा वहां कोई नहीं था। मालती ने अपने पति से कहा कि भगवान भोलेनाथ मेरे सपने में आए थे, उन्होंने मुझे कहा है कि अब आपको मजदूरी करने की कोई ज़रूरत नहीं, क्योंकि तुम्हारे खेतों में फसल लहरा रही है। पत्नी के बात सुनकर दीनानाथ हैरानी से बोला, ये तुम क्या कह रही हो? क्या ये सब तुम्हें स्वप्न में दिखाई दिया? दीनानाथ के थोड़ा ठीक होने पर मालती कहती है, चलो खेत में जाकर देखते हैं। दीनानाथ और मालती अपने खेतों में जाकर देखते हैं कि बंजर खेत अनाज से लहरा रहे थे। दोनों खुश हो जाते हैं। तब दीनानाथ ने पत्नी से कहा कि ये कैसा चमत्कार हो गया। तब मालती ने कहा, देखा तुमने, यही तो उन देवताओं की महिमा है जिन्हें हम भोग लगाते थे, उनके नाम की रोटियां निकालते थे और तुम कहते थे कि रोजाना देवताओं को रोटियां देने से क्या होगा। हमने जो उनके प्रति भावना रखी, भगवान भोलेनाथ ने आज उसका ऋण चुका दिया। दीनानाथ कहता है कि भगवान शिव आप धन्य हैं, आखिर आपने मुझ गरीब की लाज रख ही ली, आपकी जय हो। दीनानाथ ने मालती से कहा कि चलो अब हमें मंदिर में जाकर भगवान शिव का आभार व्यक्त करना चाहिए। दोनों पति पत्नी शिव मंदिर आते हैं और शीश झुकाकर भगवान की वंदना करते हैं। इधर भगवान भोलेनाथ अपना चमत्कार दिखाते हैं। मंदिर का पुजारी एक मासूम बच्चे को गोद में लिए हुए कहता है, ना जाने कौन सी माँ थी जो इस मासूम से बच्चे को मंदिर में छोड़कर चली गई। अगर कोई नी संतान हो तो मैं इस बच्चे को उसे ही सौंप दूं। ये बात सुनकर दीनानाथ और मालती ने सोचा कि क्यों ना हम ही इस बच्चे को गोद ले लें। मालती ने कहा, हमारी कोई संतान भी नहीं है, शायद भोलेनाथ ने यही महिमा दिखाई हो। तब दीनानाथ ने कहा, मालती तुम ठीक कहती हो, चलो पुजारी जी के पास चलते हैं। दीनानाथ और मालती पुजारी से कहते हैं, ये बच्चा आप हमें दे दीजिए, ये बच्चा आप हमारी झोली में डाल दीजिए, हमारी कोई संतान भी नहीं है, हम इस बच्चे का पालन पोषण अच्छे से करेंगे। दोनों ने कहा, पुजारी जी ये बच्चा आप हमें ही दे दीजिए, हमारे बुढ़ापे का कोई सहारा नहीं है, हम पर दया करें। पुजारी जी ने बोला, ठीक है, जैसी भोलेनाथ की इच्छा। पंडित जी ने कहा, लो बेटा, ये बच्चा मैं तुम्हें सौंपता हूँ। मालती ने कहा, लाइए पंडित जी, आपका बहुत बहुत धन्यवाद। भगवान भोलेनाथ ने हमारी प्रार्थना सुन ली, हमारी मनोकामना पूरी कर दी। पुजारी ने वो बच्चा मालती और दीनानाथ को दे दिया। उसके बाद वो दोनों बच्चा लेकर खुशी खुशी अपने घर आ गए। इस प्रकार से दोनों पति पत्नी फिर से पहले की तरह ही भगवान शिव और विष्णु जी और ब्रह्मा जी की भक्ति और गुणगान करने लगे और सुखी जीवन जीने लगे। वो ये बात समझ चुके थे कि जो भगवान का ध्यान करते हैं, जो भगवान पर विश्वास करते हैं, उनका ध्यान तो स्वयं भगवान रखते हैं। जिसका भी भगवान के प्रति प्रेम और विश्वास जितना अधिक होगा, उतना ही भगवान की उपस्थिति को अपने अंग संग महसूस किया जा सकता है। और अगर भक्त को अपने भगवान पर पूरा भरोसा है तो भगवान स्वयं अपने भक्त की मदद के लिए ज़रूर आते हैं। अगर आज की ये साखी आपको अच्छी लगी हो तो वीडियो को शेयर ज़रूर कीजिएगा। आप सभी से फिर मुलाकात होगी नई साखी और नए विचारों के साथ। साध संगत जी, प्यार से कहना Dhan nirankar ji.